इस्राइल में राजनितिक संकट गहरा गया है प्रधान मंत्री बेंजमीन नितन्याईहू की गटबंधन सरकार मंगलवार को अंतिम समय सीमा के अंदर बजट पारित करने में विफल रही जिसके बाद संसत को भंग कर दिया गया है इस तरह से इस्राइल महस दो सालों में चोथे आम चुनाव के मुहाने पर है गटबंधन सरकार के सहयोगी और रक्षा मंत्री बेंगेंट्स ने नितन्याहू पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया है उन्होंने कहा है कि अब बहतर यही होगा कि देश में नए चुनाव कर आ अध्यक्ष है जबकि रक्षा मंत्री बेंगेंट्स ब्लू एंड वाइट पार्टी से जुड़े है अप्रेल में दोनों दलों ने एक साजा समझोते के तहट सरकार बनाई थी हाला कि जल्द ही दोनों दलों के बीच मतबेच सामने आने लगे प्रधान मंत्री बेंजमीन न आरोप लगाया है लेकिन प्रधान मंत्री ने इन आरोपों को गलत बताया है दोनों के बीच ताजा विवाद बजट को लेकर है बेनी गैंट्स ने मांग की थी कि 2020 और 2021 दोनों को कवर करते हुए एक बजट पारित किया जाए ताकि स्थीरता बनी रह सके लेकिन पीम जामी नितन्याहू इसके लिए तयार नहीं हुए पीम नितन्याहू समर्थिकों का कहना है कि गैंट्स का ये प्रस्ताव केवल सरकार को अस्थिर करने की साजिश है वो नितन्याहू को हटा कर खुद प्रधान मंत्री बनना चाहते हैं इसराइल की संसद 69 का चुनाव अनु से कम 3.25 फीजदी वोट पाना जरूरी है यदि किसी पार्टी का वोट प्रतिशत 3.25 फीजदी से कम होता है तो उसे संसद की कोई भी सीट नहीं मिलती है पार्टियों को मिले मत प्रतिशत के अनुपात में उन्हें संसद की सीटे आवंटित कर दी जाती है ये प्रक्रिया 28 23 दिनों के अंदर पूरी कर ली जाती है। और ब्लू और वाइट पार्टी ने मिलकर सरकार बनाई थी। नितन्याहू का कहना है कि ब्लू और वाइट पार्टी समझोते से हट गई और देश को कोरोना संकट के दोरान अनवश्यक रूप से चुनावों में घसीटा गया। उन्होंने कहा कि वे चुनाव नहीं चाते और उनकी पार्टी ने इसके खिलाफ मत दान किया है। लेकिन वे चुनाव से डरते नहीं है क्योंकि वे जीतेंगे। इस दावे के बावजूत प्रधान मंतरी बेंजमीन नितन्याहू के लिए यह एक मुश्किल की घड़ी है। उन पर पहले से ही भरस्टाचार के आरोप है और काफी समय से उनके खिलाफ प्रदर्शन भी हो रहे है। ऐसे में यदि चुनाव होते हैं तो नितन्याहू के लिए फिर से सत्ता में आना मुश्किल हो जाएगा। अंकुस चौबे की रिपोर्ट गो न्यूज।